नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Bharat Express और मैं हूं आपके साथ आनंद विजय सिंह। सत्ता का संघर्ष, लोकसभा चुनाव 2024 और Bharat Express की टीम बिहार के सासाराम संसदीय क्षेत्र में है। सासाराम संसदीय क्षेत्र सुरक्षित है और यहां का अपना एक इतिहास है और जहां पर हम खड़े हैं वो एक ऐतिहासिक स्थल भी है, क्योंकि हमारे ठीक सामने शेर शाह सूरी का मकबरा है जो 1545 में बना था और इसके बारे में ये कहा भी जाता है कि ये भारत का दूसरा ताजमहल है। एक पर्यटन स्थल के तौर पर भी इसे देखा जाता है, लेकिन यहाँ के लोगों की थोड़ी नाराजगी जरूर दिखाई देती है कि उस तरह से ये विकसित नहीं हो पाया। यहाँ पर अगर 1952 से लेकर 2019 के चुनाव तक का सफर देखेंगे तो 1989 तक यहाँ पर सिर्फ एक प्रत्याशी ही जीतते रहे और देश के उप प्रधानमंत्री भी रहे, रक्षा मंत्री भी रहे जगजीवन राम। congress के टिकट पर जीते और अपना आखिरी चुनाव उन्होंने अपनी ही पार्टी से, congress से अलग होकर जनता पार्टी में आए थे और फिर अलग होकर अपनी पार्टी बना ली थी congress जगजीवन, और वो उससे जीते थे। उसके बाद यहाँ से दो बार छेदी पासवान जीते जनता दल के टिकट पर, फिर जगजीवन राम की बेटी यहाँ से चुनाव जीती 2004 और 2009 का, और मीरा कुमार और फिर लोकसभा की स्पीकर बनी। और फिर 2014 और 2019 का चुनाव छेदी पासवान बीजेपी में आए और चुनाव यहां से जीते। लेकिन इस बार यहां पर सातवें और आखिरी चरण में मतदान है और उम्मीदवारों की घोषणा अभी किसी पार्टी, बीजेपी को छोड़कर किसी भी पार्टी ने नहीं की है। छेदी पासवान जो सिटिंग एमपी हैं, उनका टिकट कट गया है और उनकी जगह पर शिवेश राम यहां से चुनाव जीते हैं और शिवेश राम के पिता मुनीलाल भी यहां से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर 1996, 1998 और 1999 का तीन बार वो चुनाव जीत चुके हैं। सुरक्षित क्षेत्र है और यहां करीब करीब 17 लाख वोटर्स हैं, 54% के आसपास पुरुष मतदाता हैं और 47% के आसपास महिला मतदाता हैं। अब इस बार का चुनाव क्या होगा, मतदाताओं का रुख क्या है, ये हम आज जानेंगे। क्या है यहाँ के चुनावी वायदे और लोगों की क्या यहाँ के नए जो सांसद बनेंगे उनसे क्या उम्मीदें हैं। हमारे साथ यहाँ के अलग अलग दल से जुड़े हुए लोग हैं, विचारधारा से जुड़े हुए लोग हैं, सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, उनसे हम जरा उनके रुख को जानेंगे। पहले जरा ये बताइए कि भारतीय जनता पार्टी की जीत दो बार के चुनाव में हुई थी, यहाँ के सांसद थे, इस बार का टिकट जो है उनको नहीं मिला, नए उम्मीदवार जीते हैं। क्या उम्मीद इस चुनाव में 2024 का जो नतीजा आएगा उससे आप लगा रहे हैं?
मेरा नाम अभिषेक तिवारी हुआ, भाजपा युवा जिला अध्यक्ष रोहतास। देखिए, हमेशा से यहाँ पे जिस तरह का कंडीशन रहा है, दो बार पिछले बार भी भाजपा का यहाँ पे परचम लहराया था, इस बार भी भाजपा पूर्ण बहुमत से आ रही है और भाजपा बिहार में 40 की 40 सीटों पे आ रही है और सासाराम में हम बहुत ही मजबूती से लड़ रहे हैं और यहाँ पे हम बहुत ही अच्छे स्थिति में हैं।
उम्मीदवार बदलने की क्यों जरूरत पड़ी?
देखिए, भाजपा एक संगठन की पार्टी है, कोई व्यक्ति विशेष की पार्टी नहीं है और भाजपा संगठन ने ऐसा देखा और सोचा कि हम यहाँ एक नया उम्मीदवार देते हैं। तो नरेंद्र मोदी जी ने एक सबके लिए बोला था कि हम हर सीट पर सिर्फ कमल के निशान को ही अपना उम्मीदवार मानेंगे और यहाँ के सभी कार्यकर्ता सिर्फ कमल के निशान को ही अपना उम्मीदवार मानते हैं।
बीजेपी ने उम्मीदवार बदला और किसी भी दल ने अभी तक अपना उम्मीदवार घोषित नहीं किया है। इस बार का चुनाव आप किस तरह से देख रहे हैं?
इस बार का चुनाव बहुत ही सुंदर होगा। जो जितने भी बीजेपी ने वादा किया था, एक भी वादा पूरा नहीं किया। बेरोजगारी पर हो या महंगाई पर हो, बेरोजगार आज इस तरह दर दर भटक रहे हैं, इसका कोई ठिकाना नहीं है। हमारे नेता तेजस्वी जी ने 17 महीने में 4 लाख रुपए नौकरी देने का कार्य किया और उनको अगर मौका मिलता है इस बार इस सरकार में, इंडिया के सरकार में, तो जरूर और युवाओं को रोजगार मिलेगा, ये उम्मीद है। पूरे देश को इस युवाओं को इस इंडिया गठबंधन से उम्मीद है।
उम्मीदवार बीजेपी ने अपना घोषित कर दिया, इंडिया गठबंधन से अभी तक कोई उम्मीदवार नहीं आया।
वो भी जल्द उम्मीदवार आ जाएगा। हमारे यहाँ गठबंधन में congress को सीट मिला है, congress भी जल्द ही अपने उम्मीदवार की घोषणा करेगी।
इंडिया गठबंधन और एनडीए के बीच का ये चुनाव, नरेंद्र मोदी वर्सेस इंडिया गठबंधन, सासाराम कहाँ है?
सासाराम मेन धुरी है। सासाराम एक ऐसा ऐतिहासिक जगह है जहाँ क्या आप बताया ना, 1545 में शेरशाह का मकबरा बना। 1545 में यहाँ से व्यक्ति जाके दिल्ली का राजा बना, हिंदुस्तान का राजा बना। यह धुरी है, यह यहाँ का रक्षा मंत्री दिया है, यहाँ का उप प्रधानमंत्री दिया है, लोकसभा का अध्यक्ष दिया है, यहाँ पर मजबूत और ताकतवर यहाँ के सांसद दिए हैं जो कि भारत की संवैधानिक व्यवस्था, लोकतांत्रिक व्यवस्था को चलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं। आपने इनसे पूछा कि अभी तक क्यों नहीं इंडिया गठबंधन ने अपना प्रत्याशी घोषित किया है, मिल नहीं रहा है लोगों को। भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन के प्रत्याशी के तुलना में खड़ा करने लायक आदमी मिल ही नहीं रहा है। उधेड़ बुन में है लोग, किसको दें टिकट, किसको दें, कोई मिले उस लायक तब ना।
दो बार के सांसद का टिकट कट गया,
अभी मेरे भाई ने बताया, भारतीय जनता पार्टी किसी व्यक्ति विशेष की पार्टी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी जो भी फैसला करती है वो सोच समझ करके और देश और समाज के हित को ध्यान में रखते हुए करती है। ये उनका अंदरूनी मामला है। मैं जनता दल यूनाइटेड का जिला प्रवक्ता हूं, मैं ज़्यादा इस पर विशेष टीका टिप्पणी नहीं कर सकता हूं, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि उनके आला कमान के द्वारा जो यह कदम उठाया गया है वह देश हित और समाज हित और लोक हित को ध्यान में रख के उठाया गया है।
चुनाव मोदी के नाम पर है।
बिल्कुल, चुनाव मोदी और विकास के नाम पर है। माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय प्रधानमंत्री जी नेता हैं, सर्वमान्य नेता हैं, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उनके साथ साथ विकास के नाम पर भी।
अगर आपको ये लग रहा है कि ये चुनाव बहुत आसान है एनडीए के लिए,
देखिए, आज जो देश में चुनाव है ना, दो व्यक्तियों के साथ है। एक अमीरी के साथ चुनाव है, एक गरीबी के साथ चुनाव है, एक नफरत के साथ, नफरत वालों के साथ चुनाव है, एक मोहब्बत वाले के साथ चुनाव है। तो देश में जो नफरत का माहौल है, जो अमीरी और गरीबी के बीच का जो फासला है, उसके बीच में लड़ाई। और हम जो लोग, हमारे गठबंधन जो लड़ाई लड़ रहा है, जो राहुल गांधी लड़ाई लड़ रहे हैं, आज गरीबों की लड़ाई लड़ रहे हैं, मोहब्बत की लड़ाई लड़ रहे हैं, इस देश में अमन चैन भाईचारा रहे। तो लड़ाई निश्चित तौर पर डिफिकल्ट है, कठिन है, और हम लोग इसमें लड़ाई में मोदी को टक्कर देने का काम करेंगे।
लेकिन एक पुरानी पार्टी congress पार्टी यहां पर आरजेडी के पीछे चलने लगी है।
नहीं, देखिए, कहने का तात्पर्य है कि हमारा बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है और हम लोग आरजेडी के पीछे नहीं चलते। हमारा आरजेडी जो है पार्टनर है, अलायंस पार्टनर है, और हम लोग उसके साथ हैं।
अलायंस पार्टनर है, साथ है, आरजेडी के साथ गठबंधन है congress का, लेकिन सवाल अब यह है कि यहां पर जो उम्मीद लोगों ने की थी, क्या वो उम्मीदें पूरी हुई हैं और क्या इस बार के चुनाव में मुद्दा होना चाहिए और होगा?
अभी तक तो यहाँ हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे नरेंद्र मोदी जी, युवाओं के साथ जो खेल किए, विकास जो वादा किए, 15 लाख रुपया देंगे, हर व्यक्ति के खाते में जाएगा, तो यहाँ युवा जो है सारी उनकी जितनी भी विडम्बना है, जितने भी झूठे वादे हैं, सबको समझ चुकी है। और युवा ने अपना मन बना लिया है कि हम लोग तेजस्वी का महागठबंधन का साथ देंगे और तेजस्वी का हाथों को मजबूत करेंगे। हम लोग का विकास जो है तेजस्वी है, इसलिए 17 साल
विकास तेजस्वी का करना है या बिहार का या देश का?
नहीं, देश का तो हमारे लोग का सर्वमान जो गठबंधन का राहुल गांधी हम लोग का है ही, मगर हम लोग जहाँ हैं, जिस राज्य में हैं, वहाँ हम लोग का युवाओं ने मन बनाया कि तेजस्वी जी को हाथ को मजबूत करें, महागठबंधन को हाथों को मजबूत करें और तेजस्वी जी और महागठबंधन को दिल्ली गद्दी पर बैठाने का काम करेंगे। हम लोग तन मन से लगे हुए हैं और हमारे सारे युवा में जोश है कि इस बार जो मोदी जी का संकल्प यात्रा जो निकला, संकल्प चल रहा है, उनको हम लोग धराशायी करने का काम करेंगे।
लेकिन युवाओं के लिए तो मोदी सरकार का के कई कार्यक्रम हैं और बड़ी संख्या में जो नए वोटर्स हैं वो उनके साथ जुड़ भी रहे हैं और उनको जोड़ भी रहे हैं। स्टूडेंट्स के साथ भी उनका जो बोर्ड का एग्जाम देते हैं उनके साथ भी उनकी वार्ता चलती है, उन्हें भी वो संबोधित करते हैं।
मोदी जी का जो ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है उस पर जय श्री राम युवा बोल रहे हैं, कभी नौकरी की बात नहीं कर रहे, भूल गए हैं मुझे नौकरी ही चाहिए। युवा केवल जय श्री राम बोलने में व्यस्त है, वो अपना रोजगार भूल गया। युवा को बरगलाया गया कि नहीं ये मंदिर से ही तुम्हारा काम चलने वाला, मंदिर से काम चलने वाला नहीं है। जब चलेगा तो रोजगार से चलेगा, उसको रोजगार देना पड़ेगा युवा को, तब युवा को रोजगार जाकर के उसको हक मिलेगा।
कई योजनाएं भी आई हैं रोजगार के लिए। सरकार ये कह रही है कि सरकारी नौकरियां ही केवल नहीं है, कई दूसरे भी कार्य हैं और उसके लिए सरकार उन्हें मदद भी कर रही है।
कौन सा कार्य है? पकौड़ा बेचने का कार्य है। सरकारी नौकरी खा रही है मोदी सरकार, रेल बेच रही है, हवाई अड्डा बेच रही है, एयरपोर्ट बेच रही है, सारे चीजों को प्राइवेट कर रही है, तो युवा जाएंगे कहाँ?
लेकिन रेलवे में नौकरी के बदले जमीन का मामला तो उधर से आया।
देखिए, ये एक मुद्दा बना रहा है लोग, ठीक है, लेकिन जो असली मुद्दा है उसको भटकाने के लिए बहुत सारा अभी देश में चल रहा है जो स्थिति, जो असली मुद्दा है बेरोजगारी और युवाओं का रोजगार, ये मुख्य मुद्दा है आज का। इसको ढकने के लिए सारे मुद्दे को, इस असली मुद्दा को गौण करने के लिए तरह तरह के मुद्दे उठाई जा रही है देश में।
अब इनका आरोप है कि सरकार नौकरी नहीं दे रही है, युवा बेरोजगार हैं।
सर ऐसा ऑप्शन दे दिया, सर ऐसा ऑप्शन दे दिया जाए क्या युवाओं को कि तुम को हम नौकरी देंगे, तुम 2 कट्ठा जमीन मेरे नाम से कर दो, या ऐसा ऑप्शन दे दिया जाए युवाओं को कि तुम दूसरे रास्ते पर चलो, गलत रास्ते पर चलो, ये तो कोई उचित बात नहीं ना है।
बेरोजगारी और महंगाई ये दो बड़े मुद्दे हैं और इसको लेकर विपक्ष हमेशा से सरकार को घेरता रहा है, सरकार से जवाब भी मांगता रहा है।
देखिए, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है। रह गया बात की बेरोजगारी का, तो मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र से लेकर और सभी क्षेत्रों में नौकरियों की भरमार है और हर क्षेत्र में विकास हुआ है। पहले की तुलना में हर चीज़ दोगुनी हो गई है। जैसे यूनिवर्सिटी लीजिए, एम्स लीजिए और मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में, मोबाइल क्षेत्र में लीजिए, दूसरे पायदान पे भारत आ गया है। हर क्षेत्र में डेवलपमेंट हो रहा है और ये डेवलपमेंट इनको दिखाई नहीं पड़ रहा है। इनको क्यों नहीं दिखाई पड़ रहा है? क्योंकि उन्होंने कभी भारत को समझा नहीं, कभी युवाओं को समझा नहीं। अगर आज युवाओं को अगर समझते तो डायरेक्ट रूप से युवाओं को कह रहे हैं कि जय श्री राम बोलने पर मजबूर किया जा रहा है। क्या अपने धर्म के प्रति जय श्री राम बोलना क्या गुनाह है? अगर एक युवा जय श्री राम बोल रहा है तो गुनाह नहीं कर रहा है। जय श्री राम वो इसलिए बोल रहा है कि मोदी जी ने भारत में विकास के साथ साथ धर्म की भी बात की। और क्यों बात किया? क्योंकि जब धर्म है, हमारी पहचान है, तो सब कुछ है। विकास अगर नहीं रहता तो क्या पूरे भारत में लोग अंधे हो चुके हैं? सिर्फ विपक्ष के पास आंख है, सिर्फ हल्ला करने के लिए आंख है।
आज पूरे इतिहास उठाकर देख लीजिए कि सबसे अधिक अगर बेरोजगारी है तो मोदी शासन काल में, सबसे अधिक अगर महंगाई है तो मोदी शासन काल में। जीडीपी आप कर्जों में डूबा हुआ है, भारत 173,000 करोड़ के कर्ज में डूबा हुआ है। इतने साल के इतिहास में इतना अधिक कर्जा देश में कभी नहीं हुआ था। तो आज जो है महंगाई, बेरोजगारी, देश कर्ज से डूबा हुआ है। और केवल जो मीडिया है मोदी जी को, माने हम तो आप एक तरीका से कहेंगे कि मोदी का बिकाऊ हो चुका है, वही चीज दिखा रहा है।
नहीं, अब ये मत कहिए।
नहीं,
अब आप मीडिया पर आ जाते हैं। अब आप मीडिया पर, आप चुनाव नहीं जीत पाते, आप चुनाव नहीं जीत पा रहे हैं
एकदम कभी भी मीडिया नहीं, मीडिया
अभी ईवीएम के
तो मीडिया पर क्यों आ रहे हैं?
नहीं, मीडिया कभी देश का असल मुद्दा नहीं दिखा रहा है।
अभी 4 जून के बाद
नहीं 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 नहीं, क्यों नहीं दिखा रहा है?
नहीं नहीं, मीडिया कभी देश का असल मुद्दा नहीं दिखाई दे रहा है।
क्यों नहीं दिखा रहा है? देखिए, अब मीडिया पर नहीं, मीडिया पर नहीं, आप, ये आपकी कमी है, ये आपकी कमी है और आप अपनी कमी को दूसरे पर फेंक रहे हैं।
नहीं मीडिया, नहीं मीडिया, आप बताइए, आप बेरोजगारी है देश में, बेरोजगारी नहीं, बेरोजगारी
आप एनडीए से लड़ नहीं पा रहे हैं, आप एनडीए से नहीं लड़ पा रहे हैं, आप मोदी से नहीं लड़ पा रहे हैं और आप मीडिया को बीच में लेते आते हैं।
नहीं, बेरोजगारी बताइए, बेरोजगारी देश में कितना है बताइए।
नहीं देखिए, मीडिया क्या, मीडिया आपसे बात कर रही है, आपसे बात कर रही है, आपकी बात को हम सुन रहे हैं, आपकी बात को सुन रहे हैं ना, आपकी बात को हम सुन रहे हैं।
मीडिया वही दिखाई नहीं, मीडिया वही दिखा रही है जो मोदी जी चाह रहे हैं।
आप अपनी बात कह रहे हैं, आप लाइव चैनल पे बात कर रहे हैं, नेशनल चैनल पर Bharat Express से बात कर रहे हैं।
स्तंभ है, सुनिए, मीडिया देश
कहाँ आपको दबाया जा रहा है, कहाँ आपको रोका गया?
एकदम
स्तंभ है।
आप अपनी बात को इनको नहीं नहीं कर पा रहे हैं और आप मीडिया पर आ रहे हैं।
देखिए सर, आप यहाँ पे स्थानीय मुद्दा लेके आए हैं। यहाँ का जो प्रत्याशी है एनडीए का, उनका नाम है शिवेश राम, जो हवा हवाई है, बाहरी है, जो
हाँ, इस पे चर्चा हो, हाँ, इस पे चर्चा हो। स्थानीय मुद्दों बाहरी है, बाहरी है,
बीजेपी यहाँ 2 साल से चुनाव लड़ा।
पैरासूट लेके यहाँ पर आ गए हैं। पैरासूट से नहीं उठता है, लेके यहाँ गिर गए हैं। माने करोड़ रुपया
उनके पिताजी को आपने तीन तीन बार चुना, तब वो बाहर ही नहीं थे।
पूछिए नहीं, पिताजी उनका कुछ किया सासाराम में आज तक?
इनके तो नेता ही बाहरी हैं।
3 बार चुना ना, 3 बार चुना तो आपने,
अगर ये सर अगर
जानता है
3 बार
बाहरी का मुद्दा
सासाराम में कोई जानता
आपने
यहाँ से लगातार रहे, इसलिए उनको मैंने चुना।
एक चीज हम
अभी ये पैराशूटेड है।
यहाँ पे
बताना चाह रहे हैं,
की बात है।
आप स्थानीय अभिषेक जी,
पिता यहाँ पर रहे लेकिन बेटा बाहर के हो गए।
नहीं नहीं सर, अगर एक सीट की बात है तभी सोनिया गांधी हिंदुस्तान की नहीं है, इसको भी माना जाए।
आप नहीं, वो छोड़ दीजिए। मुझे दुनियावी, हम लोगों को देश दुनिया से नहीं मतलब है। हम अपना सांसद यहाँ चुन रहे हैं, हमारा रिप्रेजेंटेटिव लोकसभा जाता है। आप जहाँ अभी खड़े हैं यह सासाराम है।
वहाँ का मुद्दा मोदी मतलब क्या होता है?
अच्छा, मीरा कुमार कब की यहाँ की हो गई?
मेरी बता रहे कब मीरा
मीरा कुमार कब की यहाँ हो गई? अगर आप ये देखेंगे तो मीरा कुमार वो तो उधर
एक पहले बात तो
मोदी तो गुजरात, सुनिए ना,
कुमार के पिताजी 8 बार यहाँ सांसद रहे हैं,
तो शिवेश राम के पिता भी यहाँ के सांसद थे।
लेकिन गैप है ना।
मोदी जो है मोदी जो है,
अभी शिवेश राम कुछ नहीं, अभी तक वो यहाँ एक बार आए, कल ही आए यहाँ,
एक बातों को सुनिए।
मोदी
ये जो ये बोल रहे
हुआ उनका। और बताइए 2
जो है,
हैं, ये
महीने में चुनाव जीत के जाते
अच्छा, कभी आपको दुख हुआ, कभी आपको दुख हुआ कि 1952 से 1989 तक का सांसद,
मोदी बिजनेसमैन है। सुन लीजिए
नहीं हुआ।
एक मिनट एक मिनट एक
महोदय, सुन लीजिए,
असल
मिनट, कभी आपको दुख नहीं, एक मिनट,
नहीं रुकिए, मोदी जो है बिजनेसमैन आदमी है, बिजनेसमैन।
ठीक है,
अडानी अंबानी के बेच दिया है देश को, रेलवे बेच दिया, एयरपोर्ट में सब बेच दिया,
आप बात नहीं, आप बात
कहाँ बेचा?
सब बेच दिया है।
कौन है रेलवे?
प्राइवेटाइज
देखिए एक बात समझिए, एक मिनट
नहीं नहीं, कहाँ रेलवे? अब देखिए,
आप जहाँ खड़े हैं,
एक मिनट,
हाँ, ये कौन रेलवे है?
ये क्या है? ये रात में आइए कब देखिए, शेरशाह का नगरी है,
जवाब मैं बता रहा हूँ कहाँ पे।
अरे अरे देखिए, एक मिनट,
अरे आप मेरी बात समझिए।
एक मेरी बात समझिए।
अब आप बताइए।
एक मिनट,
नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट,
नगरी है। 10 साल से सांसद है, क्या किया है 10 साल तक?
एक मिनट,
पूछिए सवाल। 10 साल से आके रात को देखिए,
ये आप क्यों नहीं पूछ पाए 10 साल तक?
आप पूछिए जाके और जिला अध्यक्ष से पूछिए कि भाजपा के सांसद सासाराम के लिए क्या किया।
आप 10 साल तक क्यों नहीं पूछ पाए? आपने वोट देकर जिसको जिताया, आपने वोट देकर जिसको जिताया, सुनिए सुनिए, आपने वोट देकर जिसको जिताया उससे आपने क्यों नहीं पूछा?
सासाराम में सुनिए, अंधेर नगरी चौपट राजा, आसाराम का बापू चला है मोदी। आसाराम
ये नहीं नहीं नहीं, ये सब नहीं। देखिए देखिए देखिए, यही दिक्कत है, यही दिक्कत है कि आप कहीं और चले जा रहे हैं, यही दिक्कत है।
अंधेरा
नहीं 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 नहीं, प्लीज प्लीज, ये सब नहीं, ये सब नहीं।
नहीं,
हम मुद्दों की बात कर रहे हैं, किसी पर व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं आप कीजिए, आप किसी पर व्यक्तिगत टिप्पणी मत कीजिए प्लीज। अब आप ये बताइए कि 1952 से 1989 तक जो आपका यहाँ पर नुमाइंदा रहा, जो देश का रक्षा मंत्री रहा, जो देश का उप प्रधानमंत्री रहा और कई विभागों में मंत्री रहा, स्वतंत्रता सेनानी नेहरू जी के मंत्रिमंडल में रहे, उनको दिल्ली में जगह नहीं मिली, उनको चंदवा में उनको जलाया गया, उनका अंतिम संस्कार किया गया। आपको दुख नहीं हुआ? आपकी सरकार थी, राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, आपको दुख नहीं हुआ?
बता रहा हूँ आपको, सुनिए मेरा बात। बहुत सारे लोगों का ऐसा नहीं, पहले बात आप मेरा सुन लीजिए। बहुत सारे हमारे जो सनातन धर्म है, हिंदू परिवार है, बहुत सारे लोगों का मंशा होता है कि हम अपने पैतृक गांव में मेरा दाह संस्कार।
नहीं, उनकी मंशा नहीं थी।
सुनिए, नहीं, आप बात नहीं, आप बात नहीं, होता है, होता है।
नहीं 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 नहीं, अब आप इसको डिफेंड मत कीजिए। अब उसको नहीं नहीं नहीं,
और देखिए
गलत। अरे हम क्या बोले, दो ही शब्द बोलेंगे। जितनी भी पार्टियां है सब में कमी है, मगर सब में अच्छा है ये बीजेपी जो मोदी की है तो बस, और कुछ नहीं मुझको सब में अच्छी है।
एक मिनट पहले बात जवाब देते हैं। ये लोग बोल रहे हैं कि मोदी जी बोल रहे हैं कि कोई भी प्रत्याशी उसको नहीं देखना है, सिर्फ कमल को देखना है। पूरे देश को अपना परिवार मानते हैं, ठीक है। और यहाँ के लोग, बिहार से जो भी ट्रेन गुजरती है उसमें जाकर देखिए, बिहार के लोगों को मजदूर भेड़ और बकरी बनाकर उन्हीं के राज्य में उन्हीं के यहाँ
ये 2014 से हुआ क्या?
नहीं, 14 पहले था, उसी को मिटाने के लिए हम लोग उनको वोट दिए हैं, उसी को मिटाने के उसी एक सेकंड, कमी नहीं आई है, एक मिनट।
2014 से हुआ क्या? 2014 के पहले क्या था? कमी आई है ना, कमी आई है, कमी आई है,
और वहाँ यहाँ लोग जाते हैं, वहाँ उनको नौकरी करते हैं और वहीं के लोग मालिक बनते हैं
सर
कुछ कमी आई है।
और यहाँ के लोगों को गाली देते हैं।
सुनिए सुनिए सुनिए, बहुत बहुत अच्छे प्रश्न किए हैं आप, एकदम अच्छे प्रश्न किए हैं।
ये शर्म की बात नहीं है, ये शर्म की बात नहीं है, ये शर्म की बात नहीं है।
अगला खराब था तो हम लोग जिताकर अच्छे लोगों को बना दिए।
एक मेरा कहने का मतलब ये है
हम वही
बिहारी लोगों को अपमान किया जाता है,
हाँ कि क्या ये अचानक सब बदल जाएगा?
आप ही के प्रश्न पा रहे हैं।
बिहार के जितने युवा बाहर में कमाने जाते हैं उसको अपमानित किया जाता है। इस चीज से शर्म नहीं आती। यहाँ के जो प्रतिनिधि लोग जीत कर जाते हैं, इस चीज के लिए आवाज उठाना चाहिए ना, आवाज उठाना चाहिए ना।
हम वोटर हैं, किसी को जिताते हैं, अगला में कमी पाए तो हमने किया। तो आप मीडिया की बात है, तो आप सभी लोग जानते हैं कि वो कहे थे कि अच्छा दिन आएगा। आप बताइए कौन सा अच्छा दिन आया? आपने कहा कि 15 लाख हर के अकाउंट, किन के अकाउंट में आया बताइए? आपने रुकिए रुकिए रुकिए, आप सुनिए
नहीं, उस 15 लाख का नहीं, उस 15 लाख का डिफाइन भी किया।
अगर यहाँ के लोग गरीब हैं
अब आप देखिए,
आप वो बोले कि 2 करोड़ हर साल नौकरी देंगे।
यहाँ के लोगों को उठाना चाहिए ना।
कहाँ है डाटा दे, भाजपा के लोग डाटा दे, कहाँ है वो जॉब दिखा।
आप लोग भी जाने कहाँ 2 करोड़ दिए, डाटा दिखाएं।
जो वहाँ के लोग हैं कर्ज को माफ किया जाता है और बिहार में लोग और जो गरीब है वो आत्महत्या कर रहे हैं।
अब रुकिए रुकिए, हम किसी पक्ष के नहीं हैं, हम वोटर हैं, हम किसी पक्ष के नहीं, हम वोटर हैं, है ना।
जो गरीब लोग इन लोग के बारे में सोचना चाहिए ना।
अब बताइए, अब एक बात बताइए कि आप बोले थे कि सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, किनका साथ हुआ, किनका विकास हुआ, किनका विश्वास हुआ?
अब ये कोई तुलना करे कि पिछले वाले सरकार ऐसे किया तो हम भी ऐसे करेंगे, ये तो कोई मतलब नहीं हुआ।
आरक्षण का मुद्दा देखिए, सपा में है, सुनिए, हमारा भी बेटा डॉक्टरी करता है।
अगर नहीं हुआ, एक मिनट सर, एक मिनट, आप उसको कीजिएगा।
अगर इसके लिए भी कोई कहे कि 70 साल उसने राज किया, 70 साल हम भी राज करेंगे, ये तो कोई मतलब नहीं हुआ ना।
अगर नहीं हुआ तो अगर नहीं हुआ तो 285 से 300 पार कैसे हुआ?
अच्छा, और एक और बहुत महत्वपूर्ण बात सर, एक महत्वपूर्ण बात, कोई भी नेता लोग हो, चुनाव आता है तो पूरा का होलसेल आ जाते हैं और चुनाव बाद बिल में खोजे तो नहीं मिलते हैं। ये कौन देखेगा?
ये आप देखेंगे, ये जनता देखेगी।
नहीं, मीडिया भी देखेगा, मीडिया भी
नहीं, ये जनता भी देखेगी ना। आपने वोट दिया तो ये आपकी कि वो आपके पास आए और आप भी नहीं, कानून
नहीं, पर कोई कानून नहीं बन सकता है, क्यों नहीं बनाया जाए?
अरे भैया मुद्दा की बात करें जाए यहाँ के
तो यही
मुद्दा है इस चीज के लिए सबसे पहला चीज है हमारा मुद्दा रोजगार के लिए, और ये
सासाराम में जिसको प्रत्याशी बनाया गया है उनका नाम है शिवेश राम।
ठीक है।
शिवेश राम नाम है उनका। ये पूछिए पूरा क्षेत्र के जनता से कि शिवेश राम को कौन जानता है?
किसी ने देखा है फेस?
जहाँ से आए हैं मुरारी प्रसाद गौतम का नाम चल रहा था पूरा शहर में, मुरारी प्रसाद गौतम का नाम चल रहा था, लेकिन
देखिए सबसे बड़ी बात है, एक मिनट रुकिए, रुकिए ना भाई, पहले आप बोले सुनिए, रुकिए। देखिए शिवेश राम जी एक मिनट रुकिए, आप
एक मिनट, जवाब ले लीजिए,
पैसा लेके
1 to 1
जवाब ले लीजिए।
टिकट दे दिया गया।
नहीं नहीं, अब ये सब आरोप का कोई मतलब नहीं होता ना।
पहले रुकिए ना, ये सब नहीं, गलत बात है।
यहाँ के प्रतिनिधि से मतलब नहीं है।
अब आप आरोप का कोई मतलब जो कि आप प्रूफ नहीं कर सकेंगे।
और बिहार के बात कर रहे हैं, बिहार में जितने भी सांसद हैं, नेता लोग हैं,
देखिए सर, शिवेश राम जी जिनका नाम है टिकट दिया है, वो यहीं के मिट्टी में जन्म लिए हैं।
और यहाँ भी रोजगार लाएगा।
उनके पिताजी ने यहाँ लंबे समय तक अपना जो भी है शासन किया और लोगों की सहायता की। वो कोई नया नाम नहीं है।
आप शासन
संगठन में पहले सुनिए, रुकिए, पहले आप बहुत बोल रहे हैं, पहले रुकिए, पहले रुकिए।
राजा थे उनके शासन किया है, और राजा थे वो
अब क्या है कि जब उनको मौका दिया गया है वो एक बेहतर सांसद बन के यहाँ से दिखाएंगे। यहीं वो जन्म लिए हैं, उनकी जन्म यहाँ हुई है, ठीक है।
बोल रहे हैं शासन किया
अब रह गया बाहरी का मुद्दा, वो बाहरी कैसे हो सकते हैं?
बोल रहे हैं।
उनका जन्म जब यहाँ हुआ, यहीं रह के बाल विकास विद्यालय यहाँ पे है, बाल विकास विद्यालय है, वहाँ 1 से 5 तक की उनकी पढ़ाई हुई है, तो कैसे वो यहाँ बाहरी हो सकते हैं?
अरे जहाँ हुआ है
रह गया बाहरी, तो बाहरी तो सोनिया गांधी जी हैं, बाहरी तो सोनिया गांधी जी हैं। और रह गया मुद्दे की बात, तो विपक्ष के पास मुद्दा कहाँ है? अभी मीडिया को गाली देना, इनका तो यही परम कर्तव्य बन गया है।
देखिए ना भाई,
10 साल यहाँ से यहाँ बीजेपी के जीता हुआ कैंडिडेट थे, 10 सालों में यहाँ बीजेपी कुछ नहीं कर पाई।
आप ये देखिए, रोजा एएसआई के अंदर आता है, की चीज है, यहाँ
अगर congress पार्टी की सरकार होती तो यहाँ आज रेलवे का ये ट्रेन जो है राजधानी तमाम ट्रेन रुकती, जो यहाँ सासाराम के लिए जो ट्रेन था रुक नहीं पाया, गया चला गया।
अपने समय में, अपने 37 सालों में नहीं रुक पाया, 37 सालों में नहीं रुक पाया।
और यहाँ पर एयरपोर्ट होता, सासाराम के सांसद कुछ कर नहीं पाए, हारने के डर से यहाँ पर प्रत्याशी बदलने का काम बीजेपी ने किया है।
अभी तक जिनको अपना कैंडिडेट नहीं मिला है वो बात कर रहे हैं हराने की।
पुलवामा में जो पुलवामा में
अभी तक
भी है वो बौखला गई है, उनको पूरा भय हो गया है कि हमको इस वर्ष 2024 में जो है हमको महागठबंधन के जितने भी उसमें समर्थित लोग हैं उनसे उनको भय हो गया है। उनके पास सीबीएस, ईडी, बताइए रांची में हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर लिया गया, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया।
तो सांसद काम
अच्छा, कोई आरोप लगा, जांच हो रही है, अगर वो ठीक होंगे तो हट जाएंगे, वापस बाहर आ जाएंगे।
अरे जांच होना रहता तो सर गलती तो पहले भी की है ना, 6 महीना पहले भी उनको जेल में डाल देते हैं।
बीजेपी में जाते हैं उनको स्वागत किया जाता है मंत्रिमंडल से।
इस समय चुनाव में जेल में डालने की क्या आवश्यकता है?
मतलब समय के हिसाब से, समय के हिसाब से।
नहीं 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 नहीं, वो भयभीत हो गए, डर हो गया है कि अगर ये बाहर रहेंगे तो हमको कुछ ना कुछ हमको अनहोनी होगा।
इन्हीं के बारे में तो लालू जी भी बहुत कुछ बोले थे और आज साथ में मंच शेयर कर रहे हैं तेजस्वी,
देखिए एकदम करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? जब उनके
लोकतंत्र खतरे में है,
ईडी के डर की वजह से।
लोकतंत्र जो है,
ईडी की डर किस नहीं, लोकतंत्र खतरे में है।
ईडी के डर से नहीं है। लालू जी तो ईडी सीडी से डरते ही नहीं है, इसलिए कोई गलत ही नहीं है।
ना पूछा जाए लोकतंत्र खतरे में कैसे
देखिए, करप्शन की लड़ाई है, ठीक है ना, और जिन्होंने भारत के पैसा खाया है उनको तो जेल जाना ही होगा।
देश में
और रह गया जो भी जेल जा रहे हैं, उनके जो भी जेल गए हैं उनके पास भ्रष्टाचार के पुख्ता सबूत मिले हैं।
पीएम केयर फंड का हिसाब दिलवा दीजिए, इलेक्ट्रॉन बोर्ड का हिसाब दिलवा दीजिए। इलेक्ट्रॉन बोर्ड में कितना रुपया का घोटाला हुआ है।
ईडी और सीबीआई आज काम कर रही है तो भारत सरकार की कही जा रही है कि वो डलवा दे रहा है, ऐसा नहीं है। रह गया देखिए केस, lalu yadav जी जेल गए, आज अरविंद केजरीवाल जी जेल गए हैं, भाजपा ने केस नहीं किया है, अरविंद केजरीवाल जेल गए, रुकिए पहले, अरविंद केजरीवाल जी जेल गए हैं, अरविंद केजरीवाल जी जेल गए हैं। congress के प्रवक्ता ने आकर क्या बोला, हमने कंप्लेन किया है, इसकी जिम्मेवारी हमको दी जाए। तो भाजपा क्या कर रही है? आप तो सिर्फ दोष देना जानते हैं। भ्रष्टाचार के खिलाफ जो जीरो टॉलरेंस की मोदी जी की नीति है, सिर्फ हम उस पर कायम है। आपस में ही ये लोग बजे हुए हैं।
नीतीश जी के साथ एनडीए कितना मजबूत है?
फंड का हिसाब दिलवाइए।
100% मजबूत है, मजबूत चिराग के साथ भी बिल्कुल
चिराग के साथ।
नहीं भाजपा में चले तो गंगा नहा लो।
बिल्कुल मजबूत है। जो गठबंधन है, एनडीए गठबंधन है सर, वो एक दूसरे का मजबूती से साथ देगा चुनाव में और इसका परिणाम सुंदर देखने को मिलेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री, ये दोनों की जुगलबंदी बहुत अच्छी है और मिलकर के ये लोग विकास का काम कर रहे हैं और आगे भी करेंगे।
और बिहार में तो देखिए nitish kumar तो जाएंगे ही जाएंगे, नरेंद्र मोदी को भी यहाँ पर लेकर जाएंगे।
लेकिन सवाल यह है कि आप मोदी से लड़ाई लड़ रहे हैं या सासाराम के विकास के लिए कर रहे हैं? सासाराम के क्या मुद्दे हैं?
हाँ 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 हाँ, ये बता रहे, अगर सासाराम में congress पार्टी की सरकार देश में होती, सुनिए हम बता रहे हैं,
सासाराम के क्या मुद्दे हैं? और जो होती, अब क्या क्या चाहिए?
अब होगी ही नहीं, क्योंकि जनता समझ चुकी है, इनकी सरकार होगी ही नहीं।
यहाँ एयरपोर्ट बनने वाला था, सुनिए, यहाँ एयरपोर्ट बनने वाला था, समझ गए।
अरे बाप,
ये ख्याली पुलाव है, ये ख्याली पुलाव है सर, ख्याली पुलाव है, ये देखिए, congress ख्याली पुलाव के सहारे पूरे भारत को बरगलाती है और जिस तरह का नीति congress का रहा है, देश ने उसको ठुकरा दिया है,
और इनके बीजेपी के शासन काल आने के बाद एयरपोर्ट यहाँ से उड़ गया, ठीक है।
आप सासाराम का मुद्दा देखना चाहते हैं ना, आप यहाँ एएसआई के अंडर में आता है ये संस्था, ये रोजा है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंदर आता है, ये भारत सरकार की संस्था है।
कभी भी अब वापस नहीं आने वाली है।
आप ये Sher Shah second Taj of India कहा जाता है। आप अपना कैमरामैन को बोलिए घुमाइए पीछे और देखिए ये क्या कचड़े के अंबार लगा हुआ है। ये विश्व का धरोहर है, विश्व का 10 साल से यहाँ सांसद हैं, इन्होंने टिकट सही कहा कि भाजपा परिवार की पार्टी है, भाजपा,
रात में अंधेरा हो जाता है चारों तरफ।
ये
परिवार की पार्टी है, कहाँ
इन्होंने कहा
प्रशासन
उन्होंने बोला कि परिवार
ना
कभी आप लोगों ने नहीं, कभी यहाँ के लोगों ने प्रशासन से बात की इसको लेकर?
की पार्टी है? परिवार की पार्टी नहीं है, केजरीवाल की पार्टी नहीं है, congress नहीं है ये।
अरे प्रशासन क्या करेगा, एएसआई के अंडर में इसका फंड एएसआई से आता है,
प्रशासन से क्यों? प्रशासन ही साफ करेगा ना।
भारत
इसको देखने,
भारत सरकार का व्यवस्था
अरे
इसको देख
है।
सफाई तो
नहीं नहीं नहीं,
देखिए सर, झूठ
प्रशासन करेगा ना।
रोजा के अंदर की जो चीजें, रोजा के, सुन लीजिए मेरी बात, रोजा के अंदर की जो चीजें होती है ना, यहाँ एएसआई का, यहाँ एएसआई के, अरे ये दिख रहा है, आप कैमरामैन को बोलिए दिखाएं, कैमरामैन को बोलिए दिखाइए आप कोने पे क्या पड़ा हुआ है,
बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं। देखिए, रोजा में पहले पानी जो था, देखिए इनका सारा सच बता रहे हैं, यहाँ बैठे हुए जनता से पूछिए, पहले शेर शाह रोजा में जो पानी था दुर्गंध देता था तो यहाँ तक आता था, उसकी साफ सफाई हुई है, उसकी रंगाई पोताई हुई है।
ठीक है,
ये
ये सब आप झूठ बोल रहे हैं।
आप क्या कहना चाहिए?
कैमरामैन को दिखाइए ना यहाँ क्या पड़ा हुआ है, ये देखिए किसी, आप कैमरामैन को बोलिए दिखाने के लिए ना,
भाजपा का काम दिखता है।
देखिए भैया, आगे आप लोग साथ देंगे तब ना।
क्या तरीका है, मतलब कैमरामैन को बोल दीजिए दिखाने के लिए।
देखिए, अगर पहले के सांसद हमारे छेदी पासवान थे, ठीक है, छेदी पासवान के टिकट कटने के कारण अब क्या मतलब हुआ हम लोग जानते नहीं इसके बारे में।
सांसद का इन्होंने इसलिए टिकट काटा ना, 10 साल से क्या किए, कुछ जानता है उनको?
आ रहा क्या बात कि लोकल कैंडिडेट होना चाहिए यहाँ का, ठीक है। सुरेश राम अगर मोदी जी ने भेजे हैं उनको, तो क्या सोच के भेजे, अगर हो सकता है वो भी बढ़िया काम करे। अगर छेदी पासवान ने बढ़िया काम नहीं किया होगा, उनका टिकट कट गया होगा। ऐसे में चाहिए था मुरारी प्रसाद गौतम भी है, कुछ और लोग भी है कि उनको टिकट मिलना चाहिए था लोकल लोगों को। आप सुरेश राम
लोकल किसी को देते हैं, लोकल
ठीक है, अब तो मिलना एक ही किसी एक को ही मिलेगा, किसी एक ही को मिलेगा।
मुरारी प्रसाद
गौतम का नाम चल रहा था।
ठीक है, ये सासाराम संसदीय क्षेत्र के लोग अलग अलग विचारधारा से जुड़े हुए लोग, और इन लोगों ने अपनी बात रखी। कुछ नाराजगी भी रही जो सिटिंग एमपी हैं उनसे, या दूसरे जो एमपीज थे उनसे भी नाराजगी रही। लेकिन अब देखना है कि 2024 में जो जीत कर आएगा वो सासाराम में कितना बदलाव कर पाएगा और इनकी उम्मीद जो है उन उम्मीदों पर वो कितने खरे उतरेंगे। वोट तो इनको देना है, वो वोट इनको देना है, लेकिन अभी तक सातवें चरण में है, आखिरी चरण में 1 जून को यहाँ पर वोट डाला जाएगा। बीजेपी को छोड़कर अभी किसी ने यहाँ गठबंधन की तरफ से congress का उम्मीदवार यहाँ पर आएगा। अब congress ने अभी तक अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं किया है। बहरहाल इंतजार सबको है, जब उम्मीदवार सब आ जाएंगे सामने तो जनता एक बार फिर अपनी राय बनाएगी और 1 तारीख को वोट देने जाएगी। इसी अपील के साथ कि लोकतंत्र के इस महापर्व में वोटर अपने वोट देने जरूर जाएं और अपने मताधिकार के प्रयोग के जरिए अपने क्षेत्र के एक बेहतर उम्मीदवार का चयन करें, ताकि देश एक और मजबूत धारा में आगे बढ़े और अपनी मजबूती के साथ। इसी उम्मीद और विश्वास के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। सत्ता का संघर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में सासाराम से मेरे साथ कैमरा पर्सन पवन शर्मा के साथ अभी इतना ही, दीजिए इजाजत, बहुत बहुत धन्यवाद।